एक समय था जब फिल्में बॉक्स ओफिस पर सिर्फ 30 से 40 करोड के बीच ही घमा पाती थी फिर एक ऐसा दोर आया और एक ऐसा स्टार आया जिसने पहली फिल्म 100 करोड की दी जी हाँ फिर उसके बाद दूसरी फिल्म 200 करोड और तीसरी फिल्म 300 करोडी फिल्में देकर इसने बॉक्स ओफिस पर तहल का समझा दिया नमस्कार मैं हो अनुच शर्मा और आप सभी देख रहे हैं टीम अन्भारतवर्श लेकिन इतने बड़े स्टार किट का बेटा और स्टार किट होने के बाब जूद भी वो बिलकुल अलग है लोगों से अब आप स सोशल मीडिया पर बने रहते हैं लेकिन आज हम जिस स्टार किट की बात कर रहे हैं उनके पास सब कुछ होते हुए भी वो आज भी लोकल बसेस में धक्के खाते हैं और लोकल बसेस में ही ट्रैवल करते हैं उनके पिता बॉलीवुड में अपने परफेक्शन के लिए जाने मीडिया और इंडस्ट्री में चाहे रहते हैं उनका फैशन सेंस हो या फिर उनका लाइफस्टाइल इन सभी के जरीए वो लाइम लाइट का हिस्सा बने रहते हैं वहीं इंडस्ट्री का ये स्टार किट जो बड़े-बड़े सूपर स्टार किट से बिलकुल अलग है वो ब स्टार के बच्चों की तरह पार्टिया नहीं करते या कोई दूसरे जगे पर जाके अपने लाइफस्टाइल को शो नहीं करते और लाइम लाइट से दूरी बना कर रखते हैं जैसे कि सनी देवल और बॉबी देवल दोनों ने स्टार किट के तौर पर एक्टिंग की दुनिय होने वाले हैं आमिर खान के बेटे जुनेद खान एक्टर ही नहीं प्रिडिसर भी हैं आमिर खान के बेटे होने के बाद भी आज जुनेद एक आम और साधारन जिंदगी जीना ही पसंद करते हैं एक इंटर्विव में आमिर ने बताया था कि उनके बच्चे अब बड़े ह हो रहे हैं और जुनेद अपने काम को लेकर काफी ज़्यादा सीरियस है जुनेद के पास इतना सब कुछ होने के बावजूद भी वह पब्लिक ट्रांसपोर्ट से ही ट्रैवल करते हैं स्टारकेट होने करोड रुपे आमिर की नेट वर्थ है फिर भी सूपरस्टार का बेटा सादगी की बहुत बड़ी मिसाल बना हुआ है जो कि बसों में सफर करता है और बहुत ही नॉर्मल जीमन व्यतीत करता है बताये ये भी जा रहा है कि जुनेत कान जल्दी आक्टिंग की दुनिया में भी डेब्यू करने वाले हैं आमिर की पहली फिल्म सौ करोडी फिल्म गजनी ही थी आपको ये खबर कैसी लगी हमारे कमेंड बॉक्स में ज़रूर बताएगा बाकी तवाम बड़ी खबरों के लिए आप सब भी बने रहें टीमन भाहत पोड़ के साथ